नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल जिसका नाम है the world of chemistry, chemistry की दुनिया। आज हम लोग halo alkane और halo arenes में physical property को डील करने वाले हैं और प्रीवियस ईयर्स में क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में, cbseboardexam में जितने भी क्वेश्चन इस physical property से आए हुए होंगे halo alkane और halo arenes से, एक एक करके उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हम लोग देखेंगे। चूँकि आईपीएसी नॉमेनक्लेचर हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर्स में देखा हुआ था और उसके बाद जो नाम नंबर आने वाला था वो आना आना था प्रिपरेशन मेथड का, लेकिन प्रिपरेशन हमारे सिलेबस से आउट हो चुका है, कट गया है और इसलिए अब बारी आ रही है किसकी, physical property की। physical property की। तो चलिए हम लोग ज़रा ध्यान से पढ़ते हैं और देखते हैं और एक एक क्वेश्चंस का आंसर देखेंगे जो प्रीवियस ईयर्स बोर्ड एग्जाम्स में आए होंगे physical property से, halo alkane और halo arenes से। चलिए ज़रा दोस्तों देखते हैं हम लोग। देखिए दोस्तों, एक क्वेश्चन है जो 2015 में आया है कि क्वेश्चन पूछा है N butyl bromide has higher boiling point than tertiary butyl bromide. Question कह रहा है कि एन ब्यूटिल ब्रोमाइड जो होता है उसके पास उसका उसके पास बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है as compare to tertiary butyl bromide. ऐसा क्यों होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया 2015 में। अगर हम सबसे पहले कोई भी चीज़ पूछी जाए उसका हमको स्ट्रक्चर आना चाहिए। ये एन ब्यूटिल ब्रोमाइड है, एन ब्यूटिल ब्रोमाइड, ब्यूट है यानी 4 कार्बन का है और बी आर लगा हुआ है इससे। अगर एन ब्यूटिल ब्रोमाइड का स्ट्रक्चर देखें तो एन ब्यूटिल ब्रोमाइड का स्ट्रक्चर कुछ यूं होता है। ये है हमारा एन ब्यूटिल ब्रोमाइड, ये हमारा है एन ब्यूटिल ब्रोमाइड। वहीं अगर टर्शियरी ब्यूटिल ब्रोमाइड का देखें तो टर्शियरी ब्यूटिल ब्रोमाइड के केस में हुआ क्या है कि 3 मेथिल ग्रुप होंगे और कार्बन से एक अटैच्ड होगा बी आर। ये हमारा स्ट्रक्चर है किसका, टर्शियरी ब्यूटिल ब्रोमाइड का। ये जो स्ट्रक्चर है ये हमारा है टर्शियरी ब्यूटिल ब्रोमाइड का ये स्ट्रक्चर। अगर हम दोनों स्ट्रक्चर जरा देखें तो हमको क्या देखने को, देखिए जरा ध्यान से, जो ये एन, जो ये एन ब्यूटिल ब्रोमाइड है ये एक स्ट्रेट चेन मॉलिक्यूल है, लेकिन जो ये टर्शियरी ब्यूटिल ब्रोमाइड है वो एक ब्रांच चेन मॉलिक्यूल है। अगर इस एन ब्यूटिल ब्रोमाइड का देखें तो इस जो सरफेस एरिया है वो लार्ज है, लेकिन इस टर्शियरी ब्यूटिल ब्रोमाइड का जो सरफेस एरिया है वो स्मॉल है। और जो टर्शियरी ब्यूटिल ब्रोमाइड का जब सरफेस एरिया स्मॉल है तो फिर इसके पास जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होगा वो वीक टाइप का होगा, और जब इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स वीक टाइप का होगा तो उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, कम होगा। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि एन ब्यूटिल ब्रोमाइड, देखो एन ब्यूटिल ब्रोमाइड ये straight chain molecule, N butyl bromide क्या होता है, एक स्ट्रेट चेन मॉलिक्यूल होता है जिसके पास strong intermolecular force of attraction होता है, स्ट्रांग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। क्यों होता है कि ये लार्ज सरफेस एरिया है।
Whereas tertiary butyl bromide is a branch chain molecule. ये जो टर्शियरी ब्यूटिल ब्रोमाइड है ये ब्रांच चेन मॉलिक्यूल है और इस ब्रांच चेन मॉलिक्यूल के पास जो होगा वो वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होगा। क्यों? क्योंकि इसका स्मॉलर सरफेस एरिया है और स्मॉलर सरफेस एरिया होने की वजह से इसके पास वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, जिसकी वजह से इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या है, कम है। किससे? एन ब्यूटिल ब्रोमाइड से। आगे देखिए जरा लिखा है as the branching increasing boiling point decreases. जैसे जैसे ब्रांचिंग इंक्रीज करती है बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज करता है, इसीलिए जो एन ब्यूटिल ब्रोमाइड होता है उसके पास हायर बॉइलिंग पॉइंट होता है देन टर्शियरी ब्यूटिल ब्रोमाइड। कहने का मतलब सीधा सीधा है कि एन ब्यूटिल ब्रोमाइड एक स्ट्रेट चेन मॉलिक्यूल है जिसके पास स्ट्रांग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स इसके पास स्ट्रांग होता है, लार्जर सरफेस एरिया होता है, जबकि टर्शियरी ब्यूटिल ब्रोमाइड के पास वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होता है और जो एरिया होती है वो स्मॉलर होती है, और जैसे जैसे ब्रांचिंग इंक्रीज करती है वैसे वैसे बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज करता है। यही वो रीजन है जिसकी वजह से एन ब्यूटिल ब्रोमाइड का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो ज़्यादा होता है as compare to tertiary butyl bromide. तो सीधा सीधा कोई फटाफट से दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम लोग चलें आगे बढ़ें और अपने अगले क्वेश्चन को डील कर सकें। देखिए अगला क्वेश्चन जो alkyl halides are polar are immiscible with water. ये क्वेश्चन 2013, 15 और 17 तीन बार पूछा जा चुका है कि alkyl halides are polar are immiscible with water. कह रहा है कि एल्किल हेलाइड्स जो हैं वो पोलर हैं। जो हमारे एल्किल हेलाइड्स हैं, जो हमारे एल्किल हेलाइड्स हैं ये क्या होते हैं, पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं, पोलर मॉलिक्यूल्स। कह रहा है alkyl halides are polar molecule are immiscible with water. लेकिन जो वाटर होता है, ये एल्किल हेलाइड का अगर स्ट्रक्चर अगर हम देखें तो ये एल्किल हेलाइड का स्ट्रक्चर है, ये, ये तो पोलर मॉलिक्यूल है, लेकिन ये जो वाटर होता है ये पोलर सॉल्वेंट होता है। वाटर हम लोग का पोलर सॉल्वेंट होता है और हम सब लोग को ये बात पता है कि कि चाहे जो भी मॉलिक्यूल्स होते हैं अगर वो पोलर होते हैं तो वो पोलर सॉल्वेंट के अंदर डिसॉल्व होते हैं। कोई भी मॉलिक्यूल अगर है पोलर मॉलिक्यूल है तो वो पोलर सॉल्वेंट में ही डिसॉल्व होता है। लेकिन उसके बावजूद भी एल्किल हैलाइड पोलर हैं, लेकिन उसके बाद भी ये वाटर में इमिसिबल है, वाटर में सॉल्युबल नहीं है। क्या है इसका रीजन? तो कोई भी चीज पानी के अंदर डिसॉल्व कब, कब होगी, सॉल्युबल कब होगी, उसके लिए सिर्फ कोई भी क्वेश्चन आए और अगर, अगर आपसे पूछा जाता है कि बताइए जरा कि ये पानी के अंदर डिसॉल्व क्यों नहीं है मॉलिक्यूल, तो आपको सीधा आंसर बताना है कि उसके पास हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की कैपेसिटी नहीं है।
हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करने की कैपेसिटी नहीं है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना सकते, एल्किल हैलाइड्स हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना सकते। अगर unable to form hydrogen bond, सीधा सीधा बस एक लाइन का आंसर है। अगर पूछा जाए कि alkyl halides are polar molecule but they are immiscible with water, explain it, तो आपको क्या बताना है कि एल्किल हैलाइड पोलर मॉलिक्यूल होते हैं, वाटर भी हमारा पोलर सॉल्वेंट होता है, लेकिन वो पानी के अंदर डिसॉल्व नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि एल्किल हैलाइड के पास हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करने की कैपेसिटी नहीं होती है। तो सीधा सीधा एक लाइन में आंसर कि alkyl halides can not be form hydrogen bond, due to this they are immiscible with water. तो इसके पास कैपेसिटी नहीं है हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की, इसलिए ये वाटर के अंदर इमिसिबल होते हैं। एल्किल हैलाइड पोलर हैं, पोलर सॉल्वेंट एच टू ओ होता है तो पोलर मॉलिक्यूल पोलर में डिसॉल्व होना चाहिए, लेकिन एल्किल हैलाइड के पास हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की कैपेसिटी नहीं होती है, इसलिए ये वाटर के अंदर इमिसिबल होते हैं। फटाफट से इसको नोट कर लीजिए, ये क्वेश्चन तीन बार आया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है आपके बोर्ड एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता, पूछा जाए, तो उसको जरा नोट कर लीजिए। देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन जो बोर्ड एग्जाम्स में पूछा गया है cbse के, वो क्या है कि explain why the dipole moment of chlorobenzene is lower than that of cyclohexyl chloride. Question पूछा गया है कि explain why the dipole moment of chlorobenzene is lower than that of cyclohexyl chloride. चलिए जरा दोस्तों इसका आंसर हम लोग देखते हैं। सबसे पहले तो जो क्वेश्चन पूछा जाए उसका स्ट्रक्चर बनाना सीखिए। तो क्लोरोबेंजीन का स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर अगर आप जानते होंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी। क्लोरोबेंजीन का अगर स्ट्रक्चर देखते हैं हम लोग तो क्लोरोबेंजीन का स्ट्रक्चर कुछ यूं बनता है। क्लोरोबेंजीन का जो स्ट्रक्चर होता है कुछ यूं होता है। ये क्लोरोबेंजीन का स्ट्रक्चर है। अगर हम लोग साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड का स्ट्रक्चर बनाएं तो साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड का स्ट्रक्चर देखिए जरा कैसे होता है। तो ये देखिए जरा साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड का स्ट्रक्चर, साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड, ये है हमारा साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड। इसमें कहीं भी बेंजीन रिंग लाइक अपीयरेंस नहीं है, लेकिन ये देखो जरा इसके पास जो है ये क्लोरोबेंजीन जो होता है वो डायरेक्टली बेंजीन रिंग से जुड़ा होता है।
तो होता कुछ यूं है कि इस क्लोरीन के पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और ये अपने इलेक्ट्रॉन पेयर को रिंग की तरफ फेंकते हैं। तो यहाँ पे जब रिंग की तरफ दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो एक बॉन्ड बनेगा, और जब भी कहीं एक बॉन्ड बनता है तो एक बॉन्ड टूटता भी है। तो एक बॉन्ड बनेगा अगर तो एक बॉन्ड टूटेगा भी, तो इसका कुछ रिजोनेंस ये शो करने लगेगा, और रिजोनेंस शो करेगा तो कुछ इसके रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे। तो जरा हम लोग देखें इसके कितने रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हो सकते हैं। ये देखिए, ये जरा हमारा क्लोरोबेंजीन है, ये देखिए जरा हम लोग का ये क्लोरोबेंजीन है, ये Cl ऊपर लगा हुआ है, यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं और दो इलेक्ट्रॉन मिलके कितने बॉन्ड बनाएंगे, एक बॉन्ड, दो इलेक्ट्रॉन मतलब एक बॉन्ड बनाते हैं। अब क्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन फेंका रिंग की तरफ, इसलिए इसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। और यहाँ जब एक बॉन्ड बना है तो यहाँ से एक बॉन्ड टूट के इसके ऊपर आ जाएगा। तो हम लोग इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को यहाँ दिखा देते हैं। ये वाला बॉन्ड हमने टच किया नहीं है, जैसा था वैसा ही हम लोग बना देंगे, ये वाला बॉन्ड जैसा था वैसा ही। इसके बाद अगर हम बात करें, इसके बाद अगर हम बात करें फिर से क्या होगा, ए अब ये रिजोनेंस फिर शो करेगा तो एक बॉन्ड बनेगा, यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन फेंकेगा तो एक बॉन्ड बनेगा, और जब भी एक बॉन्ड बनेगा तो एक बॉन्ड टूटेगा, और इस एक बॉन्ड बनने और एक बॉन्ड टूटने की वजह से अब अगला रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर कुछ यूं हमको देखने को मिलेगा। देखिएगा जरा ध्यान से, इसके बाद का अगला रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ये डबल बॉन्ड है, Cl पे पॉजिटिव चार्ज है, इसी का है ये स्ट्रक्चर। यहां से एक बॉन्ड बन रहा है तो एक बॉन्ड हम बना दें, ये वाला एक बॉन्ड टूट के यहां शिफ्ट हो रहा है तो बॉन्ड की शिफ्टिंग दिखा दें। ये वाला बॉन्ड हमने टच किया नहीं है, जैसा था वैसा ही। फिर क्या होगा, एक बार और रिजोनेंस शो करेगा, ये यहां से एक बॉन्ड बनेगा और ये वाला बॉन्ड टूट के इसके ऊपर आ जाएगा, तो फिर एक और रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमको देखने को मिलेगा। तो देखो जरा ये रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर में देखो क्या हुआ है, ये C L double bond C L है, पॉजिटिव चार्ज है, यहां से एक बॉन्ड बनेगा तो एक बॉन्ड टूट के इसके ऊपर आएगा, ये वाला बॉन्ड हमने टच किया नहीं है, जैसा था वैसा ही। फिर अगर ये एक बार और रिजोनेंस शो करे तो यहां से एक बॉन्ड बने, यहां एक बॉन्ड बनेगा तो फिर एक बॉन्ड ये टूट टूट के यहां जाने की कोशिश करेगा, और जैसे ही एक बॉन्ड बनेगा और ये वाला स्ट्रक्चर, ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, हमको पुराना वाला स्ट्रक्चर, पहला वाला स्ट्रक्चर मिल जाएगा। जहां से हम लोग पहला वाला स्ट्रक्चर पाते हैं वो हम लोग का होता है रिजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर। और रिजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर दिखा दे अगर हम लोग, तो ये रिजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर है हम लोग का।
ये, ये जो है हम लोग का रिजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर है। तो देखिए जरा ध्यान से, जब ये रिजोनेंस शो कर रहा है, क्लोरोबेंजीन तो रिजोनेंस शो कर, शो कर रहा है, लेकिन ये साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड ये रिजोनेंस नहीं शो करता है। ये जो है इसके रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स नहीं बनेंगे, लेकिन क्लोरोबेंजीन रिजोनेंस शो करेगा। और जब ये रिजोनेंस शो कर रहा है तो देखिए जरा, कार्बन और क्लोरीन के बीच का जो बॉन्ड है, कार्बन और क्लोरीन के बीच का जो बॉन्ड है, इसके पास डबल बॉन्ड का कैरेक्टर आ जा रहा है। देखो जरा, डबल बॉन्ड क्रिएट हो जा रहा है, और डबल बॉन्ड क्रिएट होने की वजह से, डबल बॉन्ड क्रिएट होने की वजह से बॉन्ड लेंथ हमारी क्या हो जाएगी, डबल बॉन्ड जैसे ही बनेगा, डबल बॉन्ड बनने की वजह से क्या हो रहा है, बॉन्ड लेंथ हम लोग की स्मॉल हो जाएगी। और क्लोरोबेंजीन की बॉन्ड लेंथ स्मॉल होती है, इसलिए इसका जो डाइपोल मोमेंट होता है वो लोअर होता है, जबकि साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड के पास कहीं भी कार्बन और क्लोरीन के बीच डबल बॉन्ड का नेचर नहीं आएगा, क्योंकि ये रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स नहीं देंगे। इसलिए डाइपोल मोमेंट जो क्लोरोबेंजीन का होता है वो लोअर होता है as compare to cyclohexyl chloride. तो in the chlorobenzene carbon to chlorine bond have partial double bond character, so its bond length is smaller, hence the dipole moment of chlorobenzene is less than cyclohexyl chloride. कहने का मतलब ये है कि क्लोरोबेंजीन के पास जो कार्बन और क्लोरीन के बीच का जो बॉन्ड है उसके पास पार्शियल डबल बॉन्ड का नेचर है, और इस पार्शियल डबल बॉन्ड के नेचर होने की वजह से उसका बॉन्ड लेंथ स्मॉलर हो जा रहा है, और बॉन्ड लेंथ जब स्मॉलर होगा तो उसका डाइपोल मोमेंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। लेकिन साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड की अगर हम बात करें तो साइक्लोहेक्सिल क्लोराइड के पास जो कार्बन और क्लोरीन के बीच का बॉन्ड है इसके पास कहीं भी डबल बॉन्ड का कैरेक्टर नहीं आता, इसलिए इसका जो डाइपोल मोमेंट होता है वो ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू क्लोरोबेंजीन। तो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पूरा रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी बनाइएगा ताकि फुल में फुल मार्क्स आपको मिले। देखिए दोस्तों, एक क्वेश्चन आया है 2013 और 19 दोनों में कि give reason for the following paradichlorobenzene has higher melting point than that of ortho और मेटा आइसोमर्स। कह रहा है कि पैराडाइक्लोरोबेंजीन का मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है as compare to ortho and meta isomers. किसका? इसी पैराडाइक्लोरोबेंजीन का। तो सबसे पहले तो हम आपको बता रहे हैं कि सबसे पहले तो स्ट्रक्चर जानना चाहिए। तो स्ट्रक्चर जानेंगे तो आधे प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप खुद ब खुद कर लेंगे। तो पैराडाइक्लोरोबेंजीन का स्ट्रक्चर कैसे बनता है? तो पैराडाइक्लोरोबेंजीन का स्ट्रक्चर आपको कुछ यूँ देखने को मिलता है। पैराडाइक्लोरोबेंजीन, देखो जरा, एक क्लोरीन ऊपर और दूसरा इसके पैरा पोजीशन पे। देखिए जरा, ये वाली जो पोजीशन होती है वो आर्थो पोजीशन होती है, ये वाली जो पोजीशन होती है ये मेटा पोजीशन होती है, और ये वाली जो पोजीशन होती है ये पैरा पोजीशन होती है।
आर्थो, मेटा और पैरा पोजीशन। बेंजीन रिंग की तीन पोजीशन, आर्थो, मेटा और पैरा। तो कह रहा है कि जो पैरा डाइक्लोरोबेंजीन है, ये जो पैरा डाइक्लोरोबेंजीन है, इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो हाई है, इसका बॉइलिंग पॉइंट हाई है किसके किसके कंपैरिजन में, तो इसके आर्थो और मेटा आइसोमर्स से। इसका आर्थो और मेटा आइसोमर्स कैसे बनेंगे? क्लोरोबेंजीन है वो भी डाइक्लोरो है, तो एक बेंजीन रिंग से तो सीधे अटैच होगा, दूसरा क्या आर्थो आइसोमर्स यानी आर्थो पोजीशन पे दूसरा क्लोरीन लगाना है, ये कहलाएगा इसका आर्थो आइसोमर। इसी का कह रहा है meta isomers, meta isomers, meta वाली पोजीशन पे एक क्लोरीन जुड़ा होगा और एक क्लोरीन डायरेक्टली अटैच्ड होंगे पहले वाले पोजीशन पे, कार्बन नंबर फर्स्ट पे। ये कार्बन नंबर फर्स्ट पे एक कार्बन है, क्लोरीन है, और दूसरा क्या है इसके मेटा पोजीशन पे है, ये हमारी है मेटा पोजीशन, ये है इसका मेटा आइसोमर। देखिए जरा, ये पैराडाइक्लोरोबेंजीन है, ये आर्थोडाइक्लोरोबेंजीन है, ये मेटाडाइक्लोरोबेंजीन है। तीनों की अगर हम बात करें तो इसमें जो ये, ये हमारा है पैराडाइक्लोरोबेंजीन, इसका जो boiling point, sorry melting point, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो हाई होता है। क्यों? तो देखिए जरा, ये जो हम लोग का, अब तो हम लोग समझ गए ना आर्थो मेटा और पैरा पोजीशन, ये हम लोग की आर्थो, ये हम लोग की मेटा, ये हम लोग की लास्ट वाली पैरा। इसको अब मिटा देते हैं हम, इसको अब हम मिटा देते हैं, देखिएगा आप जरा ध्यान से। तो ये जो पैराडाइक्लोरोबेंजीन है इसका बॉइलिंग पॉइंट हाई क्यों है? क्योंकि ये मोर सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है, इसकी सिमेट्री और पैकिंग दोनों बेटर है। ये तो पहली चीज ये है कि इसका सिमेट्री अच्छी है, ये सिमेट्री अच्छी है। अगर इसी पे ठीक इसी के शेप का अगर दूसरा क्लोरोबें डाइक्लोरोबेंजीन लाया जाए और इसके ऊपर चिपका दिया जाए तो ये, ये बहुत अच्छी तरीके से अरेंज हो सकता है। लेकिन ये आर्थो आइसोमर्स है और इसी आर्थो आइसोमर्स के ऊपर एक और आर्थो आइसोमर्स अगर हम कर दें तो ये इस, इस, ये जो है इसकी पैकिंग उतनी अच्छी नहीं रहेगी, इसकी भी पैकिंग उतनी अच्छी नहीं रहेगी। लेकिन जो ये जो, जो, जो ये पैराडाइक्लोरोबेंजीन होता है इसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा इसलिए होता है क्योंकि ये मोर सिमेट्रिकल होते हैं, मोर सिमेट्रिकल होते हैं और पैकिंग भी इसकी बेटर होती है। किस फॉर्म में? सॉलिड फॉर्म में। तो para chlorobenzene has higher melting point than those of ortho and meta Isomers because it is more symmetrical and packing is more better in solids. तो जो भी ऐसा होगा जिसकी पैकिंग अच्छी होगी, जो जिसकी सिमेट्री अच्छी होगी, उसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। तो पैराडाइक्लोरोबेंजीन का, पैराडाइक्लोरोबेंजीन एक सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है, इसकी पैकिंग अच्छी है सॉलिड फॉर्म में, इसलिए इसका मेल्टिंग पॉइंट भी ज़्यादा होता है। फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम लोग आगे बढ़ सकें। एक अगला क्वेश्चन है जो अभी जो टर्म वन एग्जाम हुआ था पिछले साल 2021 में, उसमें पूछा गया था आप लोगों से। क्या पूछा गया था कि which of the following has highest boiling point, किसके पास बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है। ऑप्शन ए दिया है C two H five F, B दिया है C two H five C L, C दिया हुआ है C two H five B R और डी दिया है सी टू एच फाइव आई। अगर जहां भी आपको दिखे ये क्वेश्चन मिल जाए ऐसे कि किसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है, फटाफट आपको कुछ नहीं करना है, छोटा सा रूल जानना है और इस पे बहुत सारे क्वेश्चन आप लोग खुद ब खुद कर ले जाएंगे कि जो बॉइलिंग पॉइंट होता है हम लोग का वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मॉलिक्यूलर मास के। जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो होता है directly proportional to the molecular mass. जितना ज़्यादा मॉलिक्यूल का मास होगा उतना ही ज़्यादा उसका बॉइलिंग पॉइंट होगा। तो इसमें सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूलर मास किसका है, एटॉमिक नंबर सबसे ज़्यादा किसका, उसी का तो एटॉमिक वेट भी ज़्यादा होगा। तो सबसे ज़्यादा एटॉमिक नंबर किसका, इस आई का है ना, इसका वेट भी ज़्यादा होगा। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन के बाद आता है आयोडीन, इसका मॉलिक्यूलर वेट सबसे ज़्यादा होता है। तो अभी आपने रूल पढ़ा कि boiling point is directly proportional to the molecular mass, इसलिए आपका आंसर कौन सा सही है, डी ऑप्शन सही है, सी टू एच फाइव आई। कोई भी आपको क्वेश्चन मिले तो आपको यही बताना है कि boiling point is directly proportional to the molecular mass. तो आज के हम लोगों ने इस वीडियो लेक्चर्स में halo alkane और halo arenes के physical property से जितने भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर्स बोर्ड एग्जाम्स में, cbse के बोर्ड एग्जाम्स में पूछे गए थे, सबका हमने एक सोल्यूशन कर लिया। तो हमने दो चीज़ें खत्म कर ली। पहला आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर पे जितने क्वेश्चन आए थे, प्रिपरेशन हमारे सिलेबस में है नहीं, इसलिए उसके क्वेश्चन हमको पढ़ने नहीं है। तो अब पढ़ने किसके हैं, physical property के। और physical property से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे जो आपके बोर्ड एग्जाम्स में आने वाले थे, हमने उसको पढ़ लिया जो पूछे गए थे प्रीवियस, अ, ईयर्स एग्जाम्स में। अब आगे की जो वीडियो आएगी उसमें अगर उसमें हम लोग अब केमिकल प्रॉपर्टीज़ को पढ़ेंगे। तो हमारी अब अपकमिंग वीडियोस के लिए प्लीज़ एक बार चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि आने वाले अपकमिंग वीडियो की सूचना आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। Thank you so much.